हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे रीजनिंग में missing number से संबंधित प्रश्न जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए दोस्तों फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया है, दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या हमारी यहीं पर है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा सकता है और पूछा भी जा सकता है। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, A one C three E five G seven I nine question mark, ठीक है, और एम तेरह ओ पंद्रह क्यू सत्रह। तो कैसे इसे सोल्व करें कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पे कोई एक संख्या आ जाए। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्या दिया है, ए बराबर एक, ठीक है, तो ए और बी सी, यानी कि बी को छोड़ दिया है, सी को लिखा है, ठीक है, फिर सी को लिखा है, डी को छोड़ दिया है, ठीक है, ई को लिखा है, एफ को छोड़ दिया है, फिर जी को लिखा है, एच को छोड़ दिया है, ठीक है, फिर आई लिखा है, फिर जे को छोड़ दिया है, फिर के लिखा है, यानी कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पे के आएगा, ठीक है। देखिए किस ऑप्शन दिया है, देखिए तीन ऑप्शन दिए हुए हैं और इनकी संख्याएं भी ज्ञात करेंगे तभी हमें पता चलेगा कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन भरा जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या दिया है कि यहाँ पर के दिया हुआ है, ठीक है, उसके बाद क्या एल छोड़ देगा, ठीक है, एल छोड़ देगा, एम ले लेगा, फिर एन छोड़ेगा, फिर ओ ले लेगा, फिर ओ पी छोड़ेगा, क्यू लेगा, ठीक है, यहाँ ओ लिखा हुआ है, पी छोड़ेगा, क्यू लेगा, ठीक है। तो अब देखिए हमें तो ये प्राप्त हो गया, क्या क्या किया था, इनमें से एक एक अक्षर छोड़ता चला गया था तो हमारी संख्या आ गई। यहाँ पर क्या आ गया, के आ गया, ठीक है। अब उसी प्रकार क्या करेंगे, के के स्थान पर संख्याएं कौन सी भर जाएगी। देखिए क्या किया, एक में क्या किया है, दो जोड़ दिया है तो तीन हो गया, ठीक है, फिर तीन में क्या किया है, दो जोड़ा है तो पाँच हो गया है। उसी प्रकार अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या किया है, तेरह में दो जोड़ा है तो पंद्रह हो गया, पंद्रह में दो जोड़ा है तो सत्रह हो गया है। उसी प्रकार इसमें क्या करेंगे, सात में दो जोड़ा है तो नौ हो गया है और नौ में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह, यानी कि के ग्यारह हो जाएगा। किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों पहले इसमें क्या किया था, एक एक संख्या छोड़ के लिखी थी, ठीक है, और इसमें संख्याएं में दो दो जोड़ता चला गया तो हमारी संख्याएं प्राप्त हो गई और के के स्थान पर ग्यारह आ गया, यानी कि के ग्यारह आ गया, ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर दूसरा, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दूसरे में क्या दिए गए प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या हमारे यहीं पर है, ठीक है, इसी को हमें सॉल्व करना है। चार ऑप्शन दिए हुए इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया, छः चालीस चार, ठीक है, छः ब्रैकेट में चालीस और चार, तीन ब्रैकेट में बारह और तीन, सात ब्रैकेट में क्वेश्चन मार्क और दो। तो देखिए दोस्तों हम इसे कैसे सॉल्व करें। देखिए हम इन क्या करेंगे, छः और चार में कुछ ऐसा करते हैं कि हमारा कितना आ जाए, चालीस आ जाए, ठीक है। छः और चार में कुछ ऐसा करते हैं कि हमारा चालीस आ जाए, उसी प्रकार इन इन सब में भी करेंगे तो हमारा ऑप्शन आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्या करें, छः का वर्ग कर लेते हैं तो कितना आता है, छः का वर्ग छत्तीस होता है, छः का वर्ग छत्तीस होता है और उसमें हम चार जोड़ देते हैं, ठीक है। इस चार को हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया चालीस, ठीक है। उसी प्रकार हम तीन का वर्ग करेंगे, ठीक है, तीन का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा और नौ में हम तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, बारह। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी बारह आ गया। हमने क्या किया, छः का वर्ग किया और चार जोड़ दिया तो चालीस हो गया, तीन का वर्ग किया और तीन जोड़ दिया तो बारह हो गया। अब उसी प्रकार हम सात का वर्ग करेंगे तो कितना होगा, उनचास, उनचास में हम दो जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, इक्यावन। कितना हो जाएगा, इक्यावन। यानी कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, इक्यावन। किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में दिए गए प्रश्न में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। देखिए दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह हमारा यहीं पर है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, पाँच दो ग्यारह तेईस और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो हम इसे कैसे सॉल्व करें कि हमारा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क पर कोई एक संख्या आ जाए। तो चलिए दोस्तों सॉल्व करते हैं। देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर क्या दिया है, पाँच दो, इन पांच दोनों में कुछ ऐसा करते हैं कि यहाँ पर ग्यारह आ जाए, ठीक है। फिर दो और ग्यारह में कुछ ऐसा करेंगे कि तेईस आ जाए, और फिर ग्यारह और तेईस में कुछ ऐसा करेंगे कि हमारा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर एक संख्या आ जाए। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या करेंगे, पाँच में दो सौ गुना कर लेते हैं, पाँच में दो सौ गुना कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा, ठीक है। और दस में हम एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ग्यारह आ गया। और उसी प्रकार देखिए इसमें क्या करेंगे, दो में हम ग्यारह से गुना करेंगे, देखिए इससे इससे, ठीक है, दो में भी ग्यारह से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा, ठीक है। और बाईस में हम एक जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, तेईस। देखिए यहाँ पर आ गया तेईस, ठीक है। अब उसी प्रकार क्या करेंगे, ग्यारह और तेईस, यानी कि ग्यारह में तेईस से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए दोस्तों वो आ जाएगा हमारा दो सौ तिरपन। कितना आ जाएगा, दो सौ तिरपन। और इसमें हम एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ चौवन। कितना हो जाएगा, दो सौ चौवन। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पाँच और दो में गुना किया और उसमें एक जोड़ दिया तो ग्यारह आ गया, ठीक है। फिर दो, ठीक है, फिर दो और ग्यारह, यानी कि दो में हमने ग्यारह से गुना किया तो बाईस आया, बाईस में हमने एक जोड़ा तो कितना हो गया, तेईस हो गया, ठीक है। और तेईस में हमने क्या किया, ग्यारह में तेईस से गुना किया तो कितना आ गया, दो सौ तिरपन आ गया। और दो सौ तिरपन में हमने एक जोड़ दिया तो दो सौ चौवन हो गया, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर चार, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में क्या दिए गए विकल्पों में सही विकल्प चुनिए। देखिए दोस्तों क्या कहा, सही विकल्प चुनिए, इनमें से कोई एक विकल्प चुनना है और क्वेश्चन मार्क हमारा यहाँ पर है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या दिया है, एक दो तीन पाँच आठ और क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो कैसे इसे सोल्व करें कि यहाँ पर कोई एक ऑप्शन आ जाए क्वेश्चन मार्क के स्थान पर। तो चलिए इसे सोल्व करते हैं। देखिए क्या दिया, एक दो, ठीक है। क्या कर लेते हैं, एक, ठीक है, एक और दो को आपस में जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर तीन आ गया। अब क्या करेंगे, देखिए तीन और पाँच, तीन और पाँच को जोड़ेंगे, तीन प्लस पाँच को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ। देखिए यहाँ पर आ गया आठ, ठीक है। अब क्या करेंगे, पाँच प्लस आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह। कितना हो जाएगा, तेरह। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आ जाएगा, तेरह। किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पहली और दूसरी संख्या जोड़ा तो तीसरी संख्या प्राप्त हो गई, ठीक है। और दूसरी और तीसरी संख्या को जोड़ा तो चौथी संख्या प्राप्त हो गई, और तीसरी और चौथी संख्या को जोड़ा तो पांचवी संख्या प्राप्त हो गई। और हमने क्या किया, चौथी और पांचवी संख्या को जोड़ा तो छठवीं संख्या यानी कि तेरह प्राप्त हो गया। तो किस ऑप्शन में दिया था, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसान समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच में दिए गए प्रश्न में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। देखिए दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह हमारा यहीं पर है, चार ऑप्शन दिए हुए इन्हीं में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और पूछा भी जा सकता है। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, जी तेरह टी आई ग्यारह आर एल नाइन ओ और क्वेश्चन मार्क। कैसे इसे सॉल्व करेंगे, देखिए जब भी ऐसे प्रश्न दिए हों तो हम क्या करेंगे, पहले जो अक्षर हों उसे अंक में कन्वर्ट करेंगे। देखिए जी सात नंबर पड़ता है, ठीक है, और आई नौ नंबर पड़ता है और एल बारह नंबर पड़ता है। देखिए दोस्तों ए बी सी डी में, ठीक है, ए बी सी डी में छब्बीस अक्षर होते हैं और ए बी सी डी में जी हमारा सातवां स्थान पे होता है और आई हमारा नौवां स्थान पे होता है और एल हमारा बारहवें स्थान पे होता है। उसी प्रकार हमने इसे अंक में कन्वर्ट कर लिया। अब इसे सोल्व करते हैं। तो ये क्या किया, सात में दो जोड़ा है तो नौ हो गया है, नौ में कितना जोड़ा है कि बारह हो गया, तीन जोड़ा है तो बारह हो गया है। अब बारह जो हो गया है, ठीक है, अब बारह में हम चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। देखिए पहले दो फिर तीन फिर चार, यानी क्रम वाइज जोड़ते चले जाएं। अब देखिए सोलह, ठीक है, ए बी सी डी में सोलह किस स्थान पड़ता है, पी, पी नंबर पड़ता है, तो हमें क्या हो जाएगा, पी। देखिए एक तो आ गया। अब क्या करना हमें, अंक का ज्ञात करना है। यहाँ पर क्या दिया है, तेरह, यहाँ पर ग्यारह, यहाँ पर नौ। देखिए तेरह में तेरह में से माइनस दो कर दिया तो ग्यारह आ गया, ठीक है, और ग्यारह में से दो माइनस कर दिया तो कितना आ गया है, नौ आ गया है। नौ में से अगर दो माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी सेवन, यहाँ पर पी सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसे ज्ञात करते हैं। देखिए इसे कैसे सोल्व करेंगे, क्या करेंगे, इन अक्षरों को सोल्व करेंगे। टी ठीक है, आर और ओ। तो देखिए दोस्तों टी हमारा किस नंबर पड़ता है, बीस, ठीक है। पहले हम क्या कर रहे हैं इन्हें, देखिए दोस्तों हम क्या करेंगे, पहले देखिए इन अक्षरों को अंक में कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए दोस्तों ए बी सी डी में टी हमारा बीसवें नंबर पड़ता है, ठीक है, और आर हमारा अट्ठारह नंबर पड़ता है, ठीक है, और ओ हमारा पंद्रह नंबर पड़ता है। तो चलिए दोस्तों अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या है, बीस में से क्या दो माइनस कर दिया है तो कितना आ गया अट्ठारह, ठीक है। अट्ठारह में से तीन माइनस कर दिया है तो पंद्रह आ गया। अब पंद्रह में से कितना माइनस करेंगे कि हमारी अगली संख्या प्राप्त हो जाएगी, चार माइनस करेंगे। क्यों? क्योंकि क्रम बाय चल रहा है दो तीन चार, तो पंद्रह में से चार माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। और ग्यारह नंबर क्या पड़ता है, के पड़ता है, ठीक है। देखिए दोस्तों क्या आ गया, पी, ठीक है, सेवन के। किस नंबर में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी में हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, जो अक्षर दिए हुए थे उन्हें अंक में कन्वर्ट किया, फिर उसे सॉल्व किया तो हमारी संख्याएं आ गई। और ऑप्शन नंबर डी में हमारा दिया हुआ है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो गया। मैं उम्मीद करता हूं कि ये पांचों प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही।